ओम्स्यंति, बाबा हमारे जीवन को पूर्टय डिवाइन बनाने आया है, ताकि हम हीरो एक्टर बनकर इस अंसार में बाबा का महान कारिये कर सकें। हमारे साथ सिर्वाबा और ब्रम्मा बाबा दो महान हस्तियां रहती हैं, सिर्वाबा तो सर्वच है ही, ब्रम्मा बाबा भी बहुत महान बने, हम उन्हें फोलो करते हैं, ब्रम्मा बाबा नंबर वन आत्मा बने, इसका एक प्रमुक आधार ये है, अने एक आधार हैं, वो पन से पूरी तरह मुक्त हुए, हमें भी उन्हें फोलो करना है, बाबा के अंदर लेस मात्र भी नहीं था, के मैं एक का मालिक हूँ, या मेरे द्वारा बाबा बहुत बढ़ा कारिय कर रहे, ये कुछ नहीं, बाबा ही कर रहे हैं, मैं पन और मेरा, मेरा एक, मेरा परिवार, मैंने धन दिया, मैंने एक को स्थावित किया, इस सब से वो पूरी तरह मुक्त थे, हम भी, अपने जीवन को यदि डिवाइन बनाना चाहते हैं, तो पूरी तरह से स्वैम को मैं और मेरे से मुक्त कर दें, ये मैं और मेरा पन गहरी जड़े मनुस के अंदर जमाए हुए है, और जो मैं मैं करता है, वो बकरी की तरह बहुत निरवल हो जाता है, उसकी सेवाओं में भी बल नहीं भरता, उसकी स्थिती में भी बल नहीं भरता है, तो आईए हम चेक करें, हमारे अंदर कहां कहां मैं पन और मेरा पन है, मेरा परिवार, मेरी सेवा, मेरे बच्चे, मेरी धनसंपत्ती, मेरा बिजनस, मेरा मकान, इस तरह है कि कई मेरे पन रहते हैं मनुसके अंदर मैं बड़ा, मैं घर का माली, मैं बहुत धन्वान, मैं बहुत गुद्धीमान, मैंने सेवाओं में बहुत सफलता पाई, मैं बहुत अनुभवी हूँ, मेरा समाज में बहुत सम्मान है, मैं बड़ा हूँ तो मेरी अध्या के बिना कुछ भी काम नहीं होना चाहिए, ये मैं औ और डिवाइन होता है उसमें धिव्यता आ जाती है तो सभी को ये बहुत अच्छी तरह भ्यास करना चाहिए अनुभों के साथ कि मेरी सक्तियों से सेवा नहीं हो रही है बाबा की सक्तियों से हो रही है मेरी सक्तियों से सफलता नहीं मिल रही है बाबा की ये गिफ्त है हम सेवां में सफल इसलिए हो रहे हैं कि इस वरी ये ज्यान हमारे साथ है कि परमात्म वर्दान हमारे साथ है और उसके द्वारा दिये गे टेलेंस हमारे साथ हैं सफलता का भी वर्दान उसने ही दिया है जो इस तरहे इन सभी मनोविकारों से मुक्त रहकर सेवा करते हैं, अपने घर को चलाते हैं, अपनी लोकी का लोकी को नती करते हैं, वो निरंथर प्रगती के पत्थ पर अगरसर रहते हैं। और जहां मैं और मेरा है, वहीं परिशानिया है, वहीं वियर्थ का प्रकोप है, वहीं मनुसको उदाशी, निरासा, हतासा पैदा होती है, लेकिन मेरा कुछ भी नहीं, सब कुछ तेरा, तेरा ही दिया हुआ है, और तुझको अरपित, जैसे बाबा ने कर दिया था, मैं पन का I am nothing Baba, you are everything, ऐसे ही हम भी कर दे, मैं मैं के गीत न काएं, अपनी महिमा का गुनगान न करते रहें, बाबा बाबा, लेकिन कहीं कहीं आत्माएं, बाबा का गुनगान करते हुए, अपना भी गुनगान करने लगती हैं, इस से इस वर ये बल समत्थ हो जाता है, प्रभाव फीका पर जाता है, और तक्स्ता में देर होती है, तो आईए आज सारा दिन, हम अभ्यास करें, सब कुछ तेरा, मेरा कुछ भी नहीं, जो भगती में गाते आए, क्या लागे मेरा, अब उसका स्वरूप हमें वनना है, और आज सारा दिन, बार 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 बाप दादा का अहावान करेंगे, बाबा को बुलाएंगे, और फील करेंगे, बाप दादा अपना धाम छोड़ कर, नीचे हमारे पास आगए, हमारे सिर पर हात रख दिया, और ये फीलिंग दी बच्चे, मैं हूँ, मेरी शक्तियां तुम्हारे साथ हैं, मेरे वर्दान तुम्हारे साथ हैं, तो स हर दिन बाप दादा का आहन कर पर दे वे, यो का पर उप्न सुक्टरत करेंगे, ओ संत्कory साथ हैं, झा।